हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसी नाश्ते की रेसिपी, देखते ही मज़ा आ जाएगा और दौड़ पड़ेंगे आप बनाने के लिए। तो देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है एक पीस आलू, आप देख सकते हैं आलू मीडियम साइज़ का है और आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, आप दो पीस में भी बना सकते हैं। तो चलिए, हमने लिया है बारीक वाला कद्दूकस, आलू को अच्छे से हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इस आलू को हम दो तीन पानी से धुलेंगे ताकि इसका जो स्टार्च है अच्छे से निकल जाए। तो आप देख सकते हैं दो तीन पानी यहाँ पे हो गए हैं। अब हमने रख दिया है पेन, पेन में डाल दिया है दो डेढ़ चम्मच के बराबर रिफाइंड तेल। तेल बहुत ज़्यादा नहीं लगता है इस नाश्ते में, थोड़ा सा ही तेल में अच्छे से स्टफिंग भून जाता है। तो यहीं पे डाल देते हैं जीरा। जीरा को हम छोड़ देते हैं, जीरा जैसे ही क्रैकल हो गया है थोड़ा सा डालेंगे हम लहसुन। लहसुन को थोड़ा सा इस लंबे लंबे में स्लाइस करके डाले हैं, देखने में अच्छा लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो थोड़ा सा डाल दिए हैं हरी मिर्च, तीखे आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसमें हम लाल मिर्चा का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए मिर्चा को थोड़ा सा बढ़ा के डालने हैं। और यहीं पे डाल देते हैं कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता हमने ताज़ा ताज़ा फ्रेश फ्रेश लिया है। तो चलिए थोड़ा सा भून गया है, यहीं पे डाल देते हैं आलू। तो आलू को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आलू को मिक्स करते करते हमें दो मिनट यहाँ पे हो गए हैं। तो इसे हम दो मिनट के बाद छोड़ दिए हैं। अब यहीं पे डाल देते हैं एक गिलास पानी। एक गिलास ही पानी को डालेंगे और अच्छे से इसे हम मिला लेते हैं। अच्छे से हम इसे मिलाने के बाद इसे हम छोड़ देते हैं दो तीन मिनट के लिए, ताकि आलू हमारा अच्छे से गल जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो यहीं पे हम आधा कप डालेंगे सूजी। एक पीस आलू है, उसमें हम डालेंगे आधा कप सूजी। सूजी को डाल के अच्छे से हम चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स न पड़ जाएं, गुठलियाँ न बन जाएं। बहुत जल्दी सूजी में गुठलियाँ बन जाती हैं, तो एक हाथ से डालते रहिए और दूसरे हाथ से लगातार चलाते रहिए। तो आप देख सकते हैं हम अच्छे से इसे मिक्स कर रहे हैं। तो कहीं कहीं गुठलियाँ बन गई हैं, तो कोई बात नहीं, उसे हम बाद में हाथ से मैश कर देंगे। तो देखिए डो के फॉर्म में आ गया है। आराम आराम से चलाते चलाते अच्छे से सूजी थिक हो जाती है, गाढ़ी हो जाती है। तो चलिए इसे अब हम छोड़ देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सूजी ठंडी हो गई है, तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब यहीं पे डालेंगे हरी धनिया। अब आप सोचेंगे हरी धनिया बाद में क्यों, क्योंकि हम उसमें डालते हैं तो वो गल जाता और दिख वो नहीं करता, अच्छा नहीं लगता। तो थोड़ा सा डालेंगे यहीं पे मैगी मसाला और थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल दिए आधा चम्मच, काली मिर्च का पाउडर। अच्छे से हाथों से हम मैश करेंगे। तो देखिए अच्छे से हमने इसे मैश कर लिया है।
जो गुठलियाँ थी उसे भी हमने तोड़ लिया है हाथों से। तो चलिए अच्छे से मैश, अब क्या करेंगे, हाथ को अच्छे से धुल लेंगे। हाथ में चिपचिपाहट निकल जाएगा और अच्छे से हाथ को ग्रीस कर लेंगे। और थोड़े थोड़े साइज़ का, मीडियम साइज़ का हम इस तरह से बनाएँगे गोली। और गोलों को बना बना के हम अच्छे से इसे हम इस तरह से हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, बस थोड़ा सा हल्का हाथ से। अब यहाँ इस टाइप में लेना है मथनी मथनी का जो डंठल होता है ना, उसी से हमने अच्छे से होल कर दिया है। तो सभी को अच्छे से होल करके रख लिया है। अब यहाँ पे हमने दूसरे साइड रख दिया है तेल। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। गर्म होने के बाद ही आप डालें। इस नाश्ते को बिल्कुल मीडियम में न डालें, हाई फ्लेम पे डालें। हाई फ्लेम के डालने के बाद दो मिनट के बाद आँच का फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर दें, क्योंकि सूजी है, आलू है, ज़्यादा लो में डालेंगे तो तेल ज़्यादा कर सोख लेगा नाश्ता। तो चलिए इसे हम आराम आराम से हम पलट देते हैं। डालने के समय हाथ का फ्लेम हाई रखिए और डालने के बाद मीडियम कर दीजिए। तो चलिए सभी नाश्ते को अच्छे से हम पलट लेते हैं। इसी तरह हम दोनों साइड घुमा घुमा के गोल्डन ब्राउन तक इसे हम भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं सूजी होने के कारण ये नाश्ता बहुत ही कुरकुरा बनता है। तो थोड़ा सा इसे हम और अच्छे से भून लेते हैं ताकि क्रिस्पी हो जाए और अच्छे लगे खाने में। तो चलिए निकाल लेते हैं नाश्ता को। तो सभी एक्स्ट्रा ऑयल को इसमें निकालने के बाद हम इसे थोड़ा सा बाकी का ऑयल निकल जाएगा। तो चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो दोस्तों ये नाश्ता मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। बहुत ही क्रिस्पी बना था, सच में बहुत ही टेस्टी बना था। तो देखिए ग्रीन चटनी के साथ आप सर्व कर सकते हैं या केचप के साथ, ऐसे ही खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आज की रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।